नमस्कार, Bharata First में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं भारतीय समाचार। सबसे पहले बात करते हैं अनलॉक की शर्तों के बारे में। एक सप्ताह के लिए पाँच प्रतिशत से कम की सकारात्मकता दर, सत्तर प्रतिशत कमजोर आबादी का टीकाकरण और covid उपयुक्त व्यवहार और देखभाल का सामुदायिक स्वामित्व। केंद्र ने मंगलवार को संभावित तीसरी लहर को दूर करने के लिए जिलों के लिए प्रमुख अनलॉकडाउन मानदंड जारी किए। ICMR के निर्देशक डॉक्टर भार्गव का बयान 344 जिलों की पृष्ठभूमि में आता है। भारत के 718 जिलों में से लगभग आधे, जहां अब सात दिनों की औसतन सकारात्मकता दर पाँच प्रतिशत से कम है। सीबीएसई आईसीएसई ने बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं रद्द की। covid के कारण अनिश्चित परिस्थितियों और विभिन्न हितधारकों से प्राप्त प्रतिक्रिया को देखते हुए यह निर्णय लिया गया कि इस वर्ष बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं आयोजित नहीं की जाएंगी। यह भी निर्णय लिया गया कि सीबीएसई कक्षा बारहवीं के छात्रों के परिणामों को एक अच्छी तरह से परिभाषित उद्देश्य मानदंड के अनुसार समयबद्ध तरीके से संकलित करने के लिए भी कदम उठाएगा। और अब बात करते हैं एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 के बारे में। भारतीय हैवीवेट मुक्केबाज संजीत ने सोमवार को दुबई में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में इक्यानवे किलोग्राम फाइनल में ओलंपिक रजत पदक विजेता वासिली लेविट को हराकर स्वर्ण पदक जीता। इससे पहले शीर्ष वरीयता प्राप्त अमित पंघाल और शिव थापा ने विभाजित फैसलों पर अपने अपने मुकाबले हारे और घरेलू रजत पदक जीता। बंगाल के पूर्व मुख्य सचिव के मामले में फिर एक नया मोड़। केंद्र और पश्चिम बंगाल के बीच विवाद को गहराते हुए गृह मंत्रालय ने सोमवार को राज्य के मुख्य सचिव के रूप में सेवानिवृत्त हुए अल्पन बंदोपाध्याय को प्रधानमंत्री मोदी की चक्रवात समीक्षा की बैठक में पंद्रह मिनट देरी से रिपोर्ट करने के लिए कारण बताओ नोटिस जारी किया। आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत सोमवार देर रात नोटिस जारी किया गया था और यदि इसे वैधानिक मामले में बदल दिया जाता है तो इसके परिणाम स्वरूप दो साल तक की कैद हो सकती है। और अंत में बात करते हैं Infosys इनसाइडर Trending मामले के बारे में। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड SEBI ने Infosys के शेयरों पर अंदरूनी कारोबार में दोषी पाए जाने के बाद आठ संस्थाओं और व्यक्तियों को शेयर बाजार में व्यापार करने से प्रतिबंधित कर दिया है और उन पर तीन दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया है। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए Bharata First.